अगर बी आरेस वापिस आई तो पेपर लीक होते चले जाएंगे अगर बी आरेस आई तो पक्के घर नहीं बनेंगे अगर बी आरेस आई तो धरनी पोर्टल द्वारा आपकी जमीने लूटे जाएंगी अगर बी आरेस वापिस आई तो महिलाओं पर अत्याचार नहीं रुकेगा अगर बी आरेस वापिस आई तो तेलंगाना शराब में डूपता चले जाएगा अगर बी आरेस वापिस आई तो तेलंगाना का कर्ज बढ़ता चले जाएगा अगर बी आरेस वापिस आई तो दलितो और आदिवासी भाई बेहनों को अपना हक नहीं मिलेगा मल्ली बी आरेस पार्टिकन को उसते दलितो लू आदिवासील को मी हक्कुल मीको उन्डवो मी हक्कुलन मत्तं गुंज कुणटार वान चपता होंदारू दोराला तेलेंगाना मस्बूत होगा और आईतु और प्रजा कमजोर होंगी और कॉंग्रेस आई तो प्रजा पालना भवन से सरकार चलेगी कॉंग्रेस पार्टि होसते प्रजा प्रभुत्व वस्टूंदी प्रजालक सम्मन्ध इंजरेटोंडी प्रभुत्व वस्टूंदी अंजबता होंदारू कॉंग्रेस आई तो जिस तरह से हमने राजस्तान और चत्तीस गाड में रोजगार दिलवाएं हैं उस तरह से आपको यहां भी रोजगार दिलवाएंगे अगर कॉंग्रेस पार्टी आई तो आपका पैसा आपके जेब में वापिस डाला जाएगा आपको जमीन के पटे मिलेंगे आपको भर घर बनाने के लिए पैसे मिलेंगे अगर कांग्रेस आई तो मेरी बेहनों आपको 25 रुपए हर महीने मिलेंगे आप पूरे तेलेंगाना में जाँ भी जाना चाहें आपकी बस यात्रा फ्री होगी राहितु को ताकत मिलेगी धान पे 500 रुपए प्रती कुईंटल बोनस मिलेगा प्रती यकरान की आईदु वंदल रूपायल एक्स्ट्रा बोनस देवसायदारलकू राहिताललकू अस्तावियन जापता हुन्दारू 24 गंटे बिजली दिलवाएंगे और 200 यूनिट बिजली फ्री मिलेगी कांग्रेस पार्टी प्रभुत्तों लोकी रागने फ्रती यिंटि की रंडु वंदल रंडु कंड रंडु वंदल यूनिटल करन्टू मीकू उचितंगा लभिस्तुंदियाने विशायनी जबता हुन्नारू और किसानों को पसल का सही दाम मिलेगा MSP गैरंटी होगी रहित्तुलकू रहित्तुरुनमाफितो पाटू मीकू परिक पंडकू मत्रदु दरैस्टोनु